वीदा पिपिल ग्रुप में हम भारत के लोग के ग्रुप में एक कॉमन सवाल सभी के मन में आता है जो जुड रहे हैं जो जोड रहे हैं या जो नहीं जुड रहे हैं यह सवाल इसलिए कॉमन आता है क्योंकि अधिकतर लोगों ने बचपन से उसी व्यवस्था को देखा है उसी सिस्टम को देखा है इसलिए वही सिस्टम उनके दिमाग में बसा हुआ है रचा हुआ है वो सिस्टम है हमारे सर के ऊपर कोई व्यक्ति बैठना चाहिए यानि कि हम एक व्यक्ति के नीचे होने चाहिए व्यक्ति हमारे सर पर होना चाहिए उसको कहते हैं कि लीडर्शिप कौन है यानि लीडर कौन है इसका अध्यक्ष कौन है, कौन इसको चला रहा है कौन इसका सर्वे सर्वा है मतलब हर एक व्यक्ति के दिमाग में एक बात जो बाहर के लोगों ने डाली है वो ये डाली है कि आपके उपर जो होगा वो कोई व्यक्ति होगा आप उसके नीचे होंगे उस व्यक्ति के आप गुलाम होंगे वो व्यक्ति जो पॉलिसी बनाएगा वो आपको माननी होगी उसको राजा भी कह सकते हैं या उसको तानासा भी कह सकते हैं या व्यक्ति बाद भी कह कह सकते हैं या उसको कह सकते हैं कि कोई एक तरह से समू बनाया गया है जो एक व्यक्ति को सर्वे सर्वा मानता है दो तरह की नीती भारत में है एक नीती ये है कि जो अल्पसंखक होते हैं, कम लोग होते हैं, अगर उन्हें राज करना हो, तो वो एक व्यक्ति को प्रधानता बनाते हैं, यानि कि वो उस व्यक्ति के नीचे काम करते हैं, वो मर जाएंगे, किसी भी गलत बात को हां कर देंगे, कुछ भी कह देंगे, मगर उस व्यक्ति का साया है, image बनाई है, पिर चार पिरसार उसका किया है, उसको माना है, उसकी बात की है, और दूसरी जो व्यवस्ता चलती है, जो बुद्ध के समय थी, गढ़ व्यवस्ता, अधिक तर राजों में, वो थी कि जो गढ़, गढ़ माने होता है लोगों का समू, यानि कि जो लोगो व्यक्ति वो जरूर रखते थे उपर, जो उनके कहे को मानता था, ये व्यवस्ता बुद्ध ने बनाई, और ये व्यवस्ता भारत के सम्विदान में बावसाबने भी, वहीं से कॉपी की, वहीं से ली, यानि कि जगे जगे से लोग आएंगे, और वो लोग एक व्यक्ति को नाम के लिए अपना मुख्या बना देंगे, मगर जो व्यवस्ता रहेगी, वो उन व्यक्तियों के हाथ में रहेगी, तो जो व्यक्ति का गुलाम बनना पसंद करते हैं, वो अकसर एक प्रसंद जरूर पूसते हैं, चाहे वाटसेप के थरूप, चाहे मीटिंग में, चाहे मन में आए, इसे कusalा रहा है, कौन इसका सर्वैसरवा है, कौन इसका मालेख है, कौन इसका नेता है, मैं यहाँ इस बात को बलकॉल इस पश्ट और किलीर कर दूँँ, और यह वीडियो जो भी ऐसे व्यक्ति, जो व्यक्ति बाद में विस्वास करते हैं, या जो वार बार प सरकार का है मगर उसकी नीतियां कोई भी ले सकता है तो हम हुबे हुँ वही नीतियां लेंगे जो समिधान के अंतरगत बावा साहब ने दी है यानि वीधा पिपिल जब बड़ा होगा और जब इसको गवन करने की आवशकता होगी अभी तो इसको इखटा करने की आवशकता है तो सब लोग इसको जोडने में और जोडने में लगे हुए है जब जादा हो जाएंगे और इसको अपने आप गवन करने की संचालित करने की इसको चलाने की आवशकता होगी तो एक्जेक्ट वही नियम इसमें लागू होंगे जो भारत के समिधान में बावा साहब ने ओरिजिनल नियम राए है यानि कि व्यक्ति अपने आपको गवन करने के लिए है अपना व्यक्ति खुद ही चुनेंगे वो खुद ही आगे आएंगे और वो अपने चुने हुए व्यक्ति को हटा भी सकते है उनके ओपर कोई व्यक्ति अगर एक मात रहेगा तो वो ठीक ऐसे रहेगा जैसे बावा साहब ने समिधान में बनाया है उसके पास पावर्स जो होंगी वो व्यक्तियों द्वारा होंगी decision जो लेंगे वो बाकी सम्व के लोग लेंगे यानि जो भी यहाँ नियम बनेगा सम्व बनेगा उसका जो निर्ने होगा वो लोगों के द्वारा ही होगा पहली बात तो इसका मतला इसको गवन करने के लिए सारे लोग गवन करेंगे और ये पॉसिबल है क्योंकि बावा साथ ने समिधान बनाया है भारत में वो चलता है वो अलग बात है कि उसको तोड मरोड के पूरी तरह से लागू करने में लोगों को दिक्कत महसूस होती है दूसरा वो ये कहते हैं कि ये जो बाडी है या जो ये वीदा पीपल जो लोग इखटे हो रहे है इनका उद्देश से क्या है? हमारा उद्देश से बिलकुल इस पश्ट है हम अपने वैल فیर के लिए इखटे हो रहे हैं हमारा किसी को अहिद करने का या नुकसान पहुँचाने का कोई हमारा काम नहीं है हम किसी और क्या जिक्र भी नहीं करना चायते हैं और जिक्र भी नहीं करते हमारा जो एजंडा है जो कारे सूची है वो हमारे बच्चों की और हमारी वैलफिर की है हमें अच्छा खाना मिलना चाहिए, अच्छी medical सुविधा मिलनी चाहिए, अच्छी education मिलनी चाहिए, लगबग बहुत कम दामों पर या free मिलनी चाहिए गवर्मेंट की तरफ से और सबको बरावर समानता का अधिकार मिलना चाहिए और हम सुखी रहने चाहिए यह हमारा agenda है, जो सम्विधान का ही एक directive principles है, उसका एक agenda है, तो हमारा उद्देश से बिलकुल इस पश्ट है, किसी को हमारा उद्देश से जानना हो, तो वो जो directive principles होते हैं, सम्विधान के, उनको पढ़ सकता है, जिसमें हमें मूलभूत अधिकार दिये हुए हैं, जो हमारे basic का दिकार हैं, basic rights हैं, fundamental rights हैं, वो हमें चाहिए, और अगर कोई यह पूछता है, कि हम अपने आपको govern कैसे करेंगे, और कौन इसको govern करेगा, तो हम सब इसको govern करेंगे, जैसे सम्विधान करता है, ये दो बात हैं, बुलकुल सब लोग अपने ध्यान में रखें, माइंड में इन दो बातों से हटके तीसरी बात इस मामले में नहीं आएगी, किसी को अगर rules और regulation पढ़ने हो, तो वो सम्विधान को पढ़ सकता है, उसी के rules और regulation इसमें apply होंगे, जब लोग इखटे हो जाएंगे इस लायक, अभी हम इखटे होने के process में हैं, तो हमारा पहला जो काम है और पहला जो agenda है, वो है जोडने का और जुडने का, जिसको ये बात पसंद आती है, वो आजाए, जिसमें कारे करने की छमता है, वो आजाए, जिसको ये बात पसंद नहीं है, और किसी व्यक्ति के नीचे काम करना है, तो वो चला जाए जहाँ उसको व्यक्ति पसंद है, अ अपना अपना तरीका है, कोई रोक रोक है नहीं, धन्यवाद. अपना अपना तरीका है, कोई रोक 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 है नहीं, धन्यवाद. कर दो कर दो